ऑल राइट गाइस, तो चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं IRM स्ट्रेटजी के बारे में। यहाँ पर इंट्राडे रिस्क मैनेजमेंट और दूसरी जो स्ट्रेटजी हम लोगों को PRM पोजिशनल रिस्क मैनेजमेंट, ये दोनों स्ट्रेटजी का एक बार चलते हैं यहाँ पे देख लेते हैं हम लोगों को क्या प्रॉफिट हुआ ये दोनों स्ट्रेटजी से ट्रेड करने पे। तो यहाँ पर डेली वीडियो आपको मिलेगी IRM और PRM की। तो सबसे पहले यहाँ पे जान लेते हैं कि IRM रिस्क मैनेजमेंट में क्या हुआ। आप लोगों को पता ही है, जिन लोगों ने मेरी स्ट्रेटजी को ले रखा है उन लोगों को पता होगा हम लोगों ने 935 के आसपास 66,000 का कॉल ऑप्शन हम लोगों ने यहाँ पर सेल आउट किया। उसके बाद यहाँ पर सेंसेक्स एक्सपायरी में ही ये स्ट्रेटजी वर्क करती है। सेंसेक्स के एक्सपायरी में 66,100 की पुट को मैंने शॉर्ट किया। कितने बजे? नौ बज के पैंतीस मिनट पे हम लोगों ने ये पोजीशन को क्रिएट किया। उसके बाद क्या हुआ, हम लोगों के रूल के हिसाब से 66,100 के पुट ने स्टॉप लॉस दिया और उसमें हम लोगों ने कितना लॉस बुक किया सर, आप लोगों के सामने है 780 रुपीज़ का लॉस हम लोगों को यहाँ पर बुक करना पड़ा इस स्ट्रेटजी में। उसके बाद अभी क्या है मेरी पोजीशन, फिर जब यहाँ पर 66,100 के पुट में हम लोगों को 780 रुपीज़ का लॉस हुआ तो ये लॉस को कवर करने के लिए जो हम लोग यहाँ पर 65,800 का पुट ऑप्शन यहाँ पर सेल किए अकॉर्डिंग टू our rule, और वो अभी कहीं ना कहीं हम लोगों के लॉसेस कवर कर रहा है। बट हम लोग आपको पता ही है 3 बजे के आसपास निकलेंगे और 66,000 का जो कॉल ऑप्शन है वहाँ पर प्रीमियम काफ़ी अच्छे से गल गया है। आप देख सकते हैं नियर अबाउट 122 के भाव पे शॉर्ट किया गया था और अभी 1700 रुपये के आसपास यहाँ पर प्रॉफिट दिखा रहा है। तो ये कौन सी स्ट्रेटजी है सर, यहाँ पर जो 1600 रुपये का प्रॉफिट चल रहा है ये इंट्राडे रिस्क मैनेजमेंट यानी कि IRM स्ट्रेटजी से हम लोगों ने यहाँ पर ये ट्रेड को बनाया हुआ है। नो डाउट अभी प्रॉफिट चल रहा है और ये जो भी प्रॉफिट है ये 3 बजे के आसपास बुक किया जाएगा, चाहे इसमें लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, उसके पहले हम लोग इसको स्क्वायर ऑफ नहीं करेंगे। अब चलते हैं यहाँ पर PRM। PRM क्या होता है सर? PRM होता है positional risk management. Positional risk management की जो स्ट्रेटजी है वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, एक दिन एक्सपायरी के पहले ट्रेड को इनिशिएट करते हैं और एक दिन पहले जो एक्सपायरी के ट्रेड इनिशिएट किया गया था उसमें 66,000 का पुट ऑप्शन और 66,000 का call option according to our strategy यहाँ पर शॉर्ट किया गया और उसके हेजेस बाई किए गए। कितने रुपए के हेजेस बाई करने हैं वो मैंने आप लोगों को अपनी स्ट्रेटजी में बता रखा है। वहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर अगर इसको पोजिशनल यहाँ पर इंट्राडे को 1500 रुपये माइनस कर दोगे तो नियर अबाउट यहाँ पर आप लोग देखोगे पोजिशनल में हम लोगों को 4000 रुपीज़ का प्रॉफिट चल रहा है। ओवरऑल अगर दोनों स्ट्रेटजी को कंबाइन किया जाए तो आप लोग देख सकते हैं 5500 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। बट ये प्रॉफिट अभी वेरिएबल है, ऐसा मैं आपको 100% नहीं बोलूँगा कि भाई मुझे ये प्रॉफिट मिल ही जाएगा। ये जो प्रॉफिट करने के लिए कैपिटल यूज़ हुआ है 1 लाख के आसपास यूज़ हुआ है।
अगर आप ये स्ट्रैटेजी मेरे से लेना चाहते हैं तो आपके अकाउंट में कम से कम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ होने चाहिए, तभी आप लोग इस स्ट्रैटेजी पे वर्क कर सकते हो। फिफ्टी थाउजेंड एटलीस्ट होने चाहिए। फिलहाल अगर आप बैंक निफ्टी की एक्सपायरी में ट्रेड करना चाहते हो तो उसके लिए थर्टी थाउजेंड भी काफ़ी होता है, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपके पास एटलीस्ट फिफ्टी थाउजेंड का कैपिटल होना चाहिए ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रेड करने के लिए। और इस स्ट्रैटेजी को कैसे आपको देखना है उसका वॉच का लिस्ट आपको, कोर्स का लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इस स्ट्रैटेजी पे चलिए अभी हम लोग तीन बजे देखेंगे कि कितना प्रॉफिट हो रहा है। इससे पहले मैं आपको चलता हूं पिछले कुछ दिन का भी बैक टेस्ट दिखा देता हूं। अब डेली वीडियो आएगी, डेली आपको पता चलेगा कि भाई इस स्ट्रैटेजी पे कितना पैसा बन रहा है। तो सबसे पहले आज की बात कर ली जाए तो यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे, मैं आज की तो दिखा ही रहा हूँ, अभी तेईस तारीख को देखते हैं। तेईस तारीख को भी सेम इसी स्ट्रैटेजी पे काम किया गया था। तेईस तारीख को अगर आप लोग देखेंगे तो हम लोगों का यहाँ पर नेट रियलाइज्ड पीएनएल तीन हज़ार तीन सौ चालीस रुपये के आसपास और रियलाइज्ड पीएनएल आप लोग देखेंगे 3590 के आसपास देखने को मिल रहा है। उसके पहले चलते हैं यहाँ पर 22 तारीख को देख लेते हैं। 22 तारीख को भी हम लोगों ने सेम इसी स्ट्रेटजी पे काम किया था। 22 तारीख को नो डाउट हम लोगों को लॉसेज हुए थे। सर लॉसेज कितना हुआ था? केवल वन थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पर लॉसेज हुआ था। ब्रोकरेज चार सौ रुपये लगे थे और जो लॉस हुए थे रियलाइज्ड पीएनएल में सिक्स हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ का लॉसेज हम लोगों को देखने को मिला था। उसके पहले चलते हैं कि हम लोगों का क्या रिजल्ट रहा। इक्कीस तारीख को अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो इक्कीस तारीख को आप लोगों को देखने को मिलेगा कि रियलाइज्ड पीएनएल 5270 था, नेट रियलाइज्ड पीएनएल 4810 रुपीस के आसपास था। उसके पहले अगर चला जाए यहाँ पर 20 तारीख को देखा जाए तो 20 तारीख को भी मैं आप लोगों को दिखा दूं तो यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे 20 तारीख को हम लोगों को सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ के आसपास प्रॉफिट हुआ था। नेट रियलाइज्ड पीएनएल आप देख सकते हैं सेवन थाउजेंड नाइन्टी रुपीज़ के आसपास हम लोगों को प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। ओवरऑल अगर ये हफ्ते की बात की जाए तो इस स्ट्रैटेजी ने इस हफ्ते हम लोगों को कितना रिटर्न बनाया है। अभी 24 तारीख का पीएनएल यहाँ पे कैलकुलेट नहीं हुआ है, 24 तारीख का भी पीएनएल यहाँ पे ऐड होगा। तो मोटा मोटा आप देख सकते हो वन लाख का नियर अबाउट कैपिटल मैं यूज़ कर रहा हूँ इस स्ट्रेटजी को ट्रेड करने के लिए और उसमें जो मुझे यहाँ पर रिजल्ट मिला है 14% के आसपास का रिटर्न हम लोगों को यहाँ पर इस वीक में देखने को मिल रहा है। इसके पहले वाले वीक में अगर आप लोग चलेंगे, इसके पहले वाले वीक में देखेंगे तो यहाँ पर तेरह तारीख से लेके मैं सत्रह तारीख तक कर देता हूँ, तो इसके पहले वाले वीक में देखेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा नियर अबाउट ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हम लोगों ने यहाँ पर बुक किया था। तो ओवरऑल सही चल रहा है। आप देखिए दो दो वीक से मैं कंटिन्यू इस स्ट्रेटजी पे काम कर रहा हूँ और दो वीक में हम लोगों ने नियर अबाउट थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पर नियर अबाउट थर्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न हम लोगों ने जनरेट कर लिया है और अभी आज का प्रॉफिट यहाँ पर बचा हुआ है। तो चलिए अभी आप लोग वीडियो में बने रहिए। अभी चल रहा है रनिंग, करेंटली रनिंग प्रॉफिट हो सकता है, ये लॉस में भी जा सकता है, ऐसा मैं हंड्रेड परसेंट नहीं हूँ कि भाई ये प्रॉफिट में ही क्लोज होगा। अभी दो बज के दस मिनट हो रहा है और अकॉर्डिंग टू आवर रूल तीन बजे के पहले हम लोगों को एग्जिट नहीं करना है, तो तीन बजे तक वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है, फिर तीन बजे मैं आप लोगों से मिलता हूँ।
तो गाइस फाइनली यहाँ पर तीन बज चुके हैं। अगर आप लोग ऊपर देखोगे तो टाइम हो चुका है, तीन बज गया है। और यहाँ पर मैंने जैसे बताया था सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का कॉल ऑप्शन ये नियर अबाउट जीरो होने वाला है। और सेंसेक्स की बात कर ली जाए sixty five thousand nine eighty के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो नियर अबाउट हंड्रेड रुपीज़ यहाँ से और मिल जाएंगे। और यहाँ पर जो सेवन हंड्रेड एट्टी रुपीज़ का लॉस किया था वो नियर अबाउट हमारा कवर हो चुका है। यहाँ पर ये भी जीरो होने वाला है और यहाँ पर मोटा मोटा ये लॉस को इसने कवर कर दिया है। और आप लोग देखेंगे तो नियर अबाउट twenty three twenty three hundred या फिर ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास हम लोग यहाँ पे आज के दिन प्रॉफिट को कंप्लीट करेंगे। ये है आप लोगों को इंट्राडे रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजी से जो हम लोगों ने नाम दिया है IRM स्ट्रेटजी से। और PRM स्ट्रेटजी की बात कर ली जाए तो यहाँ पर देखेंगे तो बहुत सारी पोजीशन क्रिएट हो चुकी है। जैसे कि आपको पता है मंडे को यहाँ पर हॉलीडे है मार्केट को, तो ट्यूसडे को मार्केट अब डायरेक्टली ओपन होगा। तो ट्यूसडे के लिए हम लोगों ने अपनी स्ट्रेटजी पे फिन निफ्टी में एक्सपायरी पे ट्रेड बना लिया है और ये स्ट्रेटजी रहने वाली है PRM। तो इसको हम लोग ट्यूसडे को देखेंगे कि भाई ट्यूसडे में क्या प्रॉफिट लॉस है। और यहाँ पर जो PRM में सेंसेक्स में थे तो यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो नियर अबाउट six thousand eight hundred near about आप बोल सकते हो कि यहाँ पर तीन मतलब क्लोजिंग के टाइम तक सेवन के के आसपास का प्रॉफिट हम लोगों को मिल जाएगा। बिकॉज यहाँ पर जो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का कॉल ऑप्शन है ये नियर अबाउट जीरो होने वाला है, छः रुपये बचा हुआ है तो ये जीरो ही हो जाएगा। और यहाँ पर भी हम लोगों को थोड़ा बहुत गेन मिल जाएगा सेवन थाउजेंड के आसपास का। ओवरऑल आज के दिन प्रॉफिट को बुक किया गया है। ठीक है, अच्छा दिन गया हम लोगों का, अच्छा नहीं बहुत ही अच्छा दिन गया, सेवन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट बुक किया गया है। और ट्यूसडे को मैं आप लोगों को मिलूंगा तो ये हमारी PRM positional risk management strategy के हिसाब से हम लोगों ने ये ट्रेड ले लिया है। अगर आप लोग भी हमारी तरह ट्रेड लेना चाहते हो, हमारी स्ट्रेटजी पे वर्क करना चाहते हो जीरो टेक्निकल एनालिसिस नॉलेज पे, तो ये चीज़ ध्यान रखना कि आपके अकाउंट में फिफ्टी थाउजेंड कम से कम होना चाहिए सेलिंग में। और ये स्ट्रेटजी की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग वॉच कर सकते हो। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।